Hii Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 12 introduction to acid and bases. आज हम इसका पहला Lecture देखने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि आपका जो पहला Lecture मिसिंग था वहां पर आपको ये चीज मिल जाएगा एंड आप जरूर से इसको पढ़ाई करोगे दोबारा से, ताकि आप लोग को ईच एंड एवरी कंसेप्ट फिर से क्लियर हो जाए। तो शुरुआत करते हैं हमारे आज के इस पर्टिकुलर Lecture video की। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हमारा चैप्टर का नाम क्या है, that is introduction to acid and bases. यानी कि ये चैप्टर में हम लोग को पढ़ना है कि what do you mean by acid, what do you mean by base and किस तरह से ये एसिड एंड बेस अलग-अलग कंपोनेंट्स में, अलग-अलग चीजों में प्रेजेंट होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करना चाहेंगे यहाँ पे एसिड एंड बेस बेसिकली क्या होता है। तो अगर हम लोग बात करें कि देखो, एसिड और बेस पहचानने के लिए आपको बहुत सारी चीजें है, ठीक है ना। अगर हम बात करें कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसको आप देख के, स्मेल करके, टेस्ट करके एंड उसको ऑब्जर्व करके पता लगा सकते हो कि whether this substance is acid और दिस सब्सटेंस इज बेस, लेकिन एग्जैक्टली आप नहीं पता लगा सकते। तो उसके लिए बहुत सारे मेथड्स बनाए गए, वो सब हम लोग चीज जो है समझने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम लोग बात करें, कुछ सब्सटेंस आपने नोटिस किया होगा कि आ, हम लोग जब उसको टेस्ट करते हैं, जब उसको खाते हैं, तो कुछ सब्सटेंस हमें क्या लगते हैं दोस्तों, खट्टे लगते हैं, यानी कि सावर टेस्ट आते हैं। कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो हमें कड़वा टेस्ट लगता है, यानी कि बीटर होता है। तो यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंगली अगर हम आपको बात करें तो जो सावर जो चीज होता है, यानी कि जो खट्टा चीज होता है, समझ जाना दोस्तों वो क्या होता है, एसिडिक होता है, यानी कि उसके अंदर एसिड प्रेजेंट है, कोई ना कोई चीज से एसिड उसके अंदर प्रेजेंट है, that's why it is sour in taste, यानी खट्टा इन टेस्ट होता है। और वही बिटर की बात करें तो बिटर यानी कि जो चीज कड़वा टेस्ट करने में लगता है, यानी कि वो चीज क्या है, एक बेस होगा, यानी कि बेसिक इन नेचर होते हैं वो पर्टिकुलर चीजें। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये दो बेसिक चीजें मैंने जो आपको बताने की कोशिश की आपको समझ में आ गया होगा। एग्जांपल्स यहां पे चर्चा करना चाहूंगा, ठीक है। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे सावर चीज, खट्टा चीज। आपने बहुत सारी चीज खाए, जैसे कि आपने लेमन खाया, नींबू, ठीक है ना, आपने संतरा खाया यानी कि ऑरेंजेस खाए, ठीक है ना, आपने क्या खाया, टैमरिंड, इमली जो बोलते हैं हम लोग, टैमरिंड इमली, वो आपने खाया एक्सेट्रा। तो ये सभी चीज आपने जो टेस्ट किया है ना, ये सभी के अंदर क्या होगा, कहीं ना कहीं एक एसिड छुपा होगा। इसी के लिए ये तीनों के तीनों क्या है दोस्तों, अगर हम बात करें ये होते हैं सावर इन टेस्ट, यानी कि इसके अंदर क्या है, एसिडिक चीज इसके अंदर प्रेजेंट है, एक तरीके से कोई भी एसिड इसके अंदर प्रेजेंट है। तो ऐसे बहुत सारे एसिड्स आपको देखने मिलते हैं इस पर्टिकुलर चीज में। और साथ ही में बात करें जो एसिड्स होता है, they are soluble in water, पानी के अंदर मिले हुए रहते हैं ये चीज। जैसे कि आपको पता है कि these fruits contain some amount of water which are having some acid content, that's why it is sour in taste, ये आपको पता है। तो सोल्यूबल इन वाटर होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है कि जो भी एसिड होता है ना वो थोड़े खट्टे तो होते हैं, लेकिन कम से कम वो जो है पानी में सोल्यूबल हो सकते हैं, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और हर एक चीज के अंदर हम लोग बात करें फूड कंस्टिट्यूएंट, फ्रूट्स की तो बात कर लिया, लेकिन हम बात करेंगे कुछ एनिमल्स के अंदर भी, एनिमल्स हो गए और प्लांट्स के अंदर भी क्या होता है दोस्तों, एसिड जो है वो ऑटोमेटिकली उनके बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है। बात करें एनिमल्स की, हम भी एक एनिमल है, ठीक है ना, human beings is also animal, social animal, ठीक है। तो हम क्या, हमारे अंदर जो होता है ना दोस्तों, हमारे अंदर भी क्या प्रेजेंट है, एक तरीके से एसिड प्रेजेंट है। वी नो दैट कि हमारा जो स्टमक होता है, पेट, पेट के अंदर जो डाइजेशन प्रोसेस होता है, it is all because of a acid and that acid is known as hydrochloric acid, ठीक है ना, एचसीएल जिसको बोलते हैं। अगर एचसीएल नहीं होता तो कोई भी चीज हम डाइजेस्ट नहीं कर पाते। इसके लिए हम लोग बोल सकते हैं कि एनिमल्स के अंदर एचसीएल होता है, प्लांट्स के अंदर भी बहुत सारे एसिड्स ऐसे देखने मिलते हैं जो कि फ्रूट्स को पकाने के लिए और अपने फूड प्रिपरेशन एंड वगैरह चीजों के लिए हेल्प होता है। तो एसिड्स के बारे में ये जानकारी मैंने दिया है, ठीक है ना। और एसिड जो फूड स्टफ में प्रेजेंट होते हैं, नॉर्मली अगर हम बात करें कि जो खाने में जो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं ना, वो जो नॉर्मली क्या होते हैं, एक तरीके से नेचुरल एसिड्स होते हैं, यानी कि उसको हम लोग टोटली खा सकते हैं और कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। वही अगर मैं बात करूं एचसीएल, आप लाइक मार्केट से खरीद के लाओ और एचसीएल को पी जाओ, करना मत बिल्कुल दोस्तों, it is totally against the law. And HCl अगर आप, आप लाइक अगर टेस्ट करते हो, अगर आप चख भी रहे हो तो हो सकता है आपका जबान जो है जल जाए और आपके अंदर अगर आपने गलती से पी भी लिया तो आपकी जो है पेट की अतड़िया वतड़िया सब फट जाएगी दोस्तों और आप लोग मर भी सकते हो। तो ये बिल्कुल यहाँ पे हम सलाह नहीं करेंगे आप लोग को कि ये चीज आप ट्राई करो, लेकिन हम कहने की बात है, पढ़ाने के बाद से एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर बोले कि यहाँ पे जो एचसीएल होता है जो मार्केट में अवेलेबल होता है, जो कि एक तरीके से केमिकल से बना हुआ चीज है, यानी कि हाइड्रोजन और क्लोरीन को मिला के बनाया हुआ है, तो उसको हम लोग नहीं खा सकते। लेकिन जो फूड स्टफ होते हैं हमारे, उसमें नेचुरल एसिड्स प्रेजेंट होते हैं कहीं ना कहीं फॉर्म में, एंड वो एसिड्स को हम लोग खा सकते हैं, जैसे कि लेमन हो गया, ऑरेंजेस हो गया, टैमरिंड हो गया, कहीं ना कहीं इसके अंदर टार्टरिक एसिड प्रेजेंट है, टैमरिंड के अंदर ऑक्सैलिक एसिड प्रेजेंट है, ठीक है ना, सिट्रिक एसिड लेमन के अंदर प्रेजेंट है। तो ये सभी एसिड जो है नेचर से जो मिलते हैं हमें, वो अगर हम खाते हैं डायरेक्टली तो हमें कोई भी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचता है, उल्टा हमें कुछ ना कुछ बेनिफिट ही मिलता है, ठीक है ना। ये सब चीज खाने से हमें विटामिन सी मिलता है, मिनरल्स मिलते हैं, ऑक्सीटॉक्सिन्स मिलते हैं और, और जो आपका ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाने वाला इम्यून बूस्टर होता है, ये सभी चीज हमारे इसके अंदर होता है। That's why it is considered as the natural acid. और इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं कार्बोनिक एसिड्स, ठीक है ना। Carbonic acid because of, because of this carbonic acid क्यों बोलते हैं, it is this acids are made up of carbon, that why it is known as carbonic acid. यानी कि ऐसे टाइप के जो नेचुरल एसिड्स जो होते हैं या फिर फ्रूट जो हम लोग खाते हैं जो फूड स्टफ में प्रेजेंट होते हैं एसिड, उसके अंदर नेचुरल एसिड्स होते हैं या फिर कार्बनिक एसिड्स होते हैं जो कि हमें कोई भी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये जो एसिड्स होते हैं ना, ये वीक इन नेचर होते हैं, यानी कि this acids are called as the weak acid. क्या बोलते हैं दोस्तों इसको हम लोग बोलते हैं वीक एसिड, यानी कि बहुत कमजोर होते हैं और एक तरीके से हम लोग खाते भी हैं तो हमें कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, ठीक है। एंड ऐसे देखा जाए तो there are so many acids which are hard also, यानी कि वीक तो होता है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड्स भी होता है, बहुत सारे एसिड्स होते हैं जो मार्केट में अवेलेबल होते हैं वो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, और गलती से अगर आपने उसको छू भी लिया, यानी कि कॉन्सेंट्रेटेड अगर है तो आपका वो स्किन को जला सकता है। आपने देखा होगा बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं, एसिड अटैक होता है, किसी भी लड़की वगैरह के ऊपर एसिड फेंका जाता है, तो ये टोटली दोस्तों बहुत ही गलत चीज़ है। ये बहुत सारे ऐसे लोग हैं, पता नहीं क्यों दुनिया में क्या करते हैं, ये गलत चीज़ को सहारा लेते हैं। एसिड्स क्या होता है, नॉर्मली कुछ चीज़ को प्रिपेयर करने के लिए होता है, केमिकल फैक्ट्रीज में इस्तेमाल होता है, लेकिन वो ये चीज़ पता नहीं कहाँ से उनको इजीली अवेलेबल हो जाता है और वो गलत चीज करते हैं उसके वजह से। तो ये सब चीज ना हो, दैट्स वाई ये सब चीज का लॉ बनाया गया है, it is against the law ये सब चीज के ऊपर। तो चलो वो तो अलग बात है, लेकिन हम लोग पढ़ रहे हैं स्ट्रॉन्ग एसिड्स भी होते हैं जो केमिकल फैक्ट्रीज में इसका इस्तेमाल किया जाता है, and that's that is considered as the That is considered as a strong acid and वो गलती से भी आपके स्किन के कांटेक्ट में आ गया, फेस के कांटेक्ट में आ गया, तो आपका स्किन जो है वो जल सकता है, बर्न हो सकता है और आपकी डेथ भी हो सकती है because of the severe pain, बहुत ज्यादा पेन होगा तो ये चीज हो सकता है, ठीक है ना। और क्या होता है, एक तरीके से डाइल्यूट एसिड भी होती है। आप देखोगे अगर आपके लैबोरेटरी में जो आप लोग स्कूल कॉलेज जाते हो तो एक तरीके से आपका जो भी एसिड्स होते हैं ना वो डाइल्यूट करके रखा जाता है, यानी कि पानी मिला के रखा जाता है ताकि बच्चे लोग जब इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करें और गलती से आपके हाथ के ऊपर गिर भी जाएगा तो आपको इतना जलन नहीं होगा, बर्न नहीं होगा, जलेगा नहीं, हल्का सा जलन होगा कहीं पे लेकिन वो जलने जलाने का काम नहीं करेगा आपको, ठीक है ना, बर्न्ट नहीं होगा स्किन आपका। Because इसके लिए हम लोग जो लैबोरेटरी होते हैं स्कूल वगैरह में आपने देखा होगा, कॉलेजेस वगैरह के लेवल पे यहाँ पे डाइल्यूट एसिड्स का इस्तेमाल होता है और वही फैक्ट्रीज वगैरह में होता है कॉन्सेंट्रेशन का इस्तेमाल, क्योंकि उसमें बहुत बड़े बड़े प्रोडक्ट्स बनाने होते हैं अलग अलग चीजों के वजह से, ठीक है ना। तो ये तो बात हो गई एसिड्स की। अब हम थोड़ा बात कर लेंगे बेसिक चीजों की भी। अब बेसिक चीज जैसे मैंने बोला क्या होता है, इसका टेस्ट जो होता है वो लगभग थोड़ा सा सॉरी बिटर होता है, कड़वापन में होता है। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, लेकिन इसके पहले मैं थोड़ा सा इसको रफ करना चाहूंगा क्योंकि हमने ये चीज एसिड के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको बेसिक चीजों के बारे में बताऊंगा कि बेसिक चीज क्या होता है। फिर ये टॉपिक खत्म होने के बाद एक और टॉपिक आपको पढ़ाने वाला हूं जो कि बहुत इंटरेस्टिंग माना जाता है और इससे आपको पता चलेगा कि कोई भी चीज को हम लोग बिना टेस्ट के भी कैसे बता सकते हैं कि वेदर it is acid और बेस। ये चीज आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही अच्छे से समझ में भी आएगा आपको, ठीक है। तो जैसे हम चर्चा कर रहे थे दोस्तों कि बेसिक चीज क्या होता है, कड़वाहट होता है, थोड़ा बिटर इन टेस्ट होता है। तो नॉर्मली अगर एक बेस्ट एग्जाम्पल बात करें जो कि आपने अक्सर देखा हुआ है अपने घर के अंदर, जिसको हम लोग बोलते हैं बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा क्या होता है, आपका खाने में डालने वाला सोडा। आपके घर पे जाके आप ये लेक्चर देखने के बाद मम्मी से पूछो, आपके भाई बहन होंगे बड़े उनको पूछो, पापा से पूछो, तो उनको जरूर से पता होगा कि बेकिंग सोडा एक ऐसा टाइप का सोडा होता है। नॉर्मली हम लोग उसको खाने का सोडा भी बोलते हैं, ठीक है ना, खाने का सोडा बोलते हैं। तो ये चीज सोडा क्या होता है, एक तरीके से बेसिक चीज है, बेस है, जो कि इस्तेमाल होता है अलग अलग फूड मटेरियल में ताकि उसका यूज किया जा सके। तो बेसिकली आपने देखा होगा कि कुछ जो बेसन का चीज बनते हैं, जैसे कि पकौड़े बनते हैं, वड़ा बनता है महाराष्ट्र में, तो उसमें क्या होता है, वो बेसन के बैटर में यानी कि जो पेस्ट होता है उसमें ये सोडा डालते हैं ताकि वो फ्लफी बन सके थोड़ा, ठीक है ना। पाव वगैरह के मैन्युफैक्चरिंग में भी ये डालते हैं। और ऐसा देखा जाए तो इसका जो टेस्ट होता है ना, बिटर तो होता है, लेकिन इसको हम लोग एस्ट्रिंजेंट बोलते हैं। एस्ट्रिंजेंट यानी कि कड़वाहट में एस्ट्रिंजेंट टेस्ट होता है, इसका कड़वाहट में टेस्ट होता है। There are so many example, जैसे कि अगर मैं बात करूं that is calcium hydroxide, this is also a based product. फिर sodium hydroxide is also known as caustic soda. ये सब केमिकल फैक्ट्रीज में इसका इस्तेमाल होता है ताकि बहुत सारे अलग अलग फैक्ट्रीज में इसका इस्तेमाल हो सके। बेकिंग सोडा को हम लोग नॉर्मली फॉर्मूला होता है इसका N A H C O three, इसको बोलते हैं बेकिंग सोडा। एक होता है सोडियम कार्बोनेट जिसको वॉशिंग सोडा भी बोलते हैं, that is N A two C O three. These are the some basic चीजें जो आपके घरों में और आपके डे टू डे लाइफ में और ऑल्सो फैक्ट्रीज, केमिकल फैक्ट्रीज वगैरह में इसका इस्तेमाल होता है ताकि ये सब चीज़ से जो है अलग अलग प्रोडक्ट्स बना सके। जैसे कि आपको पता है कि ये बेकिंग सोडा से आपका ये आपका बन जाएगा, इससे क्या होता है वॉशिंग सोडा यानी कि आपके जो डिटर्जेंट्स वगैरह होते हैं ये वाले सोडे से बनाते हैं। कॉस्टिक सोडा आपके केमिकल्स में डाइज वगैरह में बनाने में काम आते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आपका मार्बल्स वगैरह बनाने में काम आता है। तो there are so many things जिसमें बेसिक चीज़ें होती है लेकिन उसका इस्तेमाल आपके प्रोडक्ट्स बनाने में होता है। लेकिन और एक चीज़ है कि अगर आप ये जो बेसिक चीजें होते हैं, उसको अगर हाथ लग, हाथ लगाओगे तो आपके हाथ जो है उसमें जलन हो सकती है। जैसे एसिड था तो सेम बेस भी वही चीज होता है कि अगर आप उसको हाथ लगा रहे हो, टच कर रहे हो तो आपके हाथ में प्रॉब्लम हो सकता है और फ्लेमेशन हो सकता है, यानी कि आपका इन्फ्लेमेशन यानी कि जलन हो सकता है आपके हाथों में अगर आप उसको टच करते हो तो, ठीक है। और वही एक और चीज सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, पानी की अगर बात करें तो पानी जो होता है वो न्यूट्रल होता है। न्यूट्रल का मतलब क्या होता है, ना तो वो एसिडिक है ना तो वो बेस है, यानी कि water is our neutral product. उसका पीएच लेवल भी होता है, वो पीएच लेवल क्या होता है ये सभी चीज हम लोग चर्चा करेंगे आगे के लेक्चर में। लेकिन बस यहाँ पे मैं जो हमारा एसिड और बेस का जो टॉपिक था, बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट था, वो इतना ही था। उम्मीद करता हूं कि क्या होता है एसिड और क्यों होता है एसिड किसी के अंदर प्रेजेंट और क्या उसका यूजेस है, क्या डिसएडवांटेज है, ये आपको समझ में आएगा। बेस का भी वैसे ही मैंने बताने की कोशिश किया। अब यहाँ पे एक और बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, ये आपको मैं बताना चाहूंगा कि जैसे मैंने बोला कि हम लोग कैसे पता लगा सकते हैं कोई भी एसिड है कि बेस है, टेस्ट करके। अगर उसका खट्टा टेस्ट है तो एसिड है, कड़वा है एस्ट्रिंजेंट है यानी कि बेसिक है। लेकिन दोस्तों इसके अलावा भी there are so many methods जो कि फैक्ट्रीज वगैरह में इस्तेमाल होता है, लैबोरेटरीज में इस्तेमाल होता है, जिससे हम लोग आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि whether that particular solution is acid और बेस। तो वो कैसे होता है ये मैं आपको बताऊंगा, जिसका नाम है टॉपिक का हमारा इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स का काम क्या होता है, कुछ चीज को इंडिकेट करना, ठीक है ना, कुछ चीज को क्या करना दोस्तों, इंडिकेट करना। तो इसका काम क्या होता है इंडिकेटर्स का, कुछ चीज आपको बताएगा कि हाँ ये चीज है, इंडिकेट करके दिखा रहा है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये इंडिकेटर्स का बेसिक मीनिंग तो आपको समझ गया कि आपको बताएगा कि वेदर it is acid और बेस, ये चीज आपको बताने वाला है। लेकिन इंडिकेटर्स भी जो होते हैं ना, बहुत सारे तरीके के होते हैं, बहुत सारे टाइप के होते हैं। तो मैं आपको कुछ नाम लिखूंगा यहाँ पे। सबसे पहला इंडिकेटर मैं बोलूंगा पीएच पेपर। तो पीएच पेपर क्या होता है, एक तरीके से इतना छोटा सा टुकड़ा होता है पेपर का, आपने देखा होगा ऐसा छोटा सा टुकड़ा होता है, और जो भी सॉल्यूशन आपका रखा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल दो सॉल्यूशन है, तो दो सॉल्यूशन में ये पेपर को, ये समझ लो ये सॉल्यूशन इतना भरा हुआ है, ये पेपर को इसमें डुबाते हैं और जैसे ही डुबाओगे इसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। वो कलर किस प्रकार चेंज होता है ये मैं आपको एक चार्ट के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगा, लेकिन आपको इतना ध्यान में रखना है कि कौन कौन से टाइप के इंडिकेटर्स है। तो ये जो पीएच पेपर है वो एक तरीके से इंडिकेटर है जिसको सॉल्यूशन में डुबाया जाता है, उसका कलर चेक किया जाता है। कलर चेंज होने के हिसाब से हम लोग को पता लगता है कि वो एसिड है कि बेस है। अब वो कैसे होता है वो मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा सा आपको बस पेशेंस रखना है। और एक चीज कि ये जो पीएच पेपर होता है वो एक लाइकन से बनता है। लाइकन का मतलब क्या होता है, एल्गी और फंगस का एक मिक्सचर होता है, एक तरीके से प्लांट बोल सकते हो, उसको सुखा के और उसको बनाया जाता है पीएच पेपर को। लिटमस पेपर भी बोलते हैं, पीएच पेपर, लिटमस पेपर, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं लेकिन एक जैसे ही काम करते हैं। लिटमस पेपर, पीएच पेपर की बात करें। एंड इसके अलावा भी देखा जाए तो there are so many methods by which we can check it out that that particular liquid is acid और बेस। तो जैसे कि कुछ सॉल्यूशन ऐसे होते हैं, इंडिकेटर्स uh, जैसे बोलते हैं लिक्विड इंडिकेटर्स, तो हो गया मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज नाम का एक इंडिकेटर है। फिर फिनोफ्थलीन, फिना फिनोफ्थलीन, फिनोफ्थलीन एक इंडिकेटर है। एंड उसके हिसाब से देखा जाए तो एक और है मिथाइल रेड नाम का, मिथाइल रेड नाम का एक इंडिकेटर है। लिटमस पेपर तो मैंने आपको बता ही दिया। तो ये सभी चीज कुछ ऐसे इंडिकेटर्स है जो कि आपको हेल्प करते हैं बताने में कि whether that particular liquid is acid और बेस। अब ये चीज कैसे होता है ये चीज मैं आपको बताना हुआ, लेकिन उसके पहले यहाँ पे कुछ कर सकते हैं हम लोग, कुछ यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके बारे में चर्चा करना चाहूंगा कि जो लिटमस पेपर है वो मेनली क्या होता है, अल्कली टेस्ट यानी कि बेस के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। एंड ये जो है लाइकेन से बनते हैं, जैसे मैंने आपको बताया लाइकेन प्लांट से बने रहते हैं। और जो ब्लू लिटमस पेपर होता है ना, जब भी हम लोग उसको एसिड में डालते हैं, जैसे कि ये चीज मैं आपको बताऊं कि हमारा समझ लो कि ये जो लिटमस पेपर है अगर वो ब्लू कलर का है, ठीक है, अगर वो लिटमस पेपर क्या है, ब्लू कलर का है, और उसको हमने डुबा दिया एक सॉल्यूशन के अंदर, तो वो क्या बन जाता है, ब्लू रेड में बन जाता है। तो जब वो ब्लू कलर का चीज रेड में बन गया तो समझ जाना कि वो चीज क्या है, एसिड है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और अगर हमारा रेड लिटमस पेपर है और वो अगर ब्लू में कन्वर्ट हो जा रहा है तो आपको ध्यान में रखना है कि वो क्या है, बेस है। ये दो चीज आपको ध्यान में रखना पड़ेगा अगर आप लोग इसके ऊपर प्रैक्टिकल करते हो या फिर करना चाहते हो, और आगे जाके जब भी आप इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करोगे तो ये दो चीज आपको बस ध्यान में रखना है, ठीक है। तो फिनोफ्थेलिन होता है, जो मैं इसकी बात कर रहा हूँ, फिनोफ्थेलिन ये वाला जो होता है उसको अगर हम लोग किस में डालते हैं, जो भी सॉल्यूशन रहेगा उसमें डालेंगे तो क्या बन जाएगा, कलरलेस बन जाएगा। तो अगर वो कलरलेस बन गया तो समझ जाना कि वो क्या है, एसिड है। अगर फिनोफ्थेलिन पानी में डालने के बाद, यानी कि जो पानी नहीं, आपका जो भी सॉल्यूशन रहेगा उसमें जब डालते हो तो अगर वो कलरलेस रहेगा तो समझ जाना कि जो सॉल्यूशन में डाले हो वो एसिड है, और अगर वो पिंक हो गया तो समझ जाना कि वो क्या है, बेस है, यानी कि अल्कली है। ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये सभी चीज कैसे होते हैं ये मैं आपको एक चार्ट के माध्यम से आपको 100% समझाने की कोशिश करता हूं। तो बस आप एक चीज जो है थोड़ा सा पांच मिनट का और सेशन बचा है यहाँ पे, उसको ध्यान से देख लो, हर एक चीज आपको जो है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये चीज आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या हम लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पे। बस ये इंडिकेटर्स में आपको प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करूंगा बाय यूजिंग द चार्ट कि किस प्रकार ये सभी चीज होता है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखो, बस लास्ट का पार्ट है हमारा, ये चीज खत्म हो जाएगा, ओके, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे कि कौन कौन से टाइप के इंडिकेटर होते हैं। तो अगर मैं लिटमस पेपर की बात करूं, सबसे पहला टाइप का हमारा इंडिकेटर जो है, अगर मैं बात करूं लिटमस पेपर क्या होता है, अगर ब्लू हो जाता है, मतलब ब्लू है, उसका जो कलर है ना दोस्तों, कलर लिटमस पेपर का जो कलर है अगर वो ब्लू है एंड एसिड में डालने के बाद, एसिड में डालने के बाद वो क्या हो जाता है, रेड बन जाता है। यानी कि लिटमस पेपर का कलर ब्लू होता है, लेकिन जैसे ही एसिड में डालोगे वो क्या बन जाएगा, रेड बन जाएगा। और जैसे ही बेस में डालोगे ना आप, तो वो क्या रहेगा, एज इट इज रहेगा, यानी कि ब्लू का ब्लू ही रहेगा। यानी कि आपने जब भी लिटमस पेपर लिया और उसका कलर क्या था, ब्लू था, तो ब्लू कलर एसिड में डालने के बाद रेड बन गया, और अगर वही चीज मैंने वापस से बेस में डाला तो वो क्या रहेगा, ब्लू का ब्लू ही रहेगा। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो ये सबसे पहला चीज था। सेकंड हम लोग इंडिकेटर की बात करें जो कि है आपका मिथाइल ऑरेंज, ठीक है। तो मिथाइल ऑरेंज की अगर बात करें, ये चीज का कलर जो होता है, जैसे कि नाम से आपको पता चल जाएगा कि मिथाइल ऑरेंज का जो इंडिकेटर रहेगा उसका कलर जो होता है वो ऑरेंज कलर का ही होता है, और अगर उसको हम लोग एसिड में डालते हैं तो वो बन जाता है पिंक। यानी कि जब हमने मिथाइल ऑरेंज को उठा के लिक्विड डाला हमने कोई भी सॉल्यूशन के अंदर, तो अगर वो पिंक बन गया तो समझ जाना कि वो एसिड है, और बेस में क्या होता है वो येलो बन जाता है। तो अगर येलो बन रहा है तो समझ जाना कि वो चीज बेस है। थर्ड हम लोग बात करेंगे यहाँ पे लिटमस पेपर जो कि रेड कलर का होता है। लिटमस पेपर आपने ब्लू कलर का देख लिया, लेकिन एक और लिटमस पेपर होता है जो कि रेड कलर का भी होता है। तो लिटमस पेपर अगर उसका कलर रेड है और जब एसिड में डालूंगा तो वो रेड का रेड ही रहेगा, ठीक है, लेकिन जैसे बेस में डाल दूंगा तो उसका कलर चेंज होकर क्या बन जाएगा, ब्लू बन जाएगा। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको समझ में आ गया। एक और बहुत इंपॉर्टेंट यूज होने वाला जो इंडिकेटर जिसको बोलते हैं फिनोफ्थलीन, ठीक है, फिनोफ्थेलिन जो होता है उसका जो कलर होता है वो कलरलेस होता है, यानी कि इसका कोई भी कलर नहीं होता है। लेकिन जैसे ही हम लोग उसको एसिड में डालते हैं तो उसका जो कलर है वो भी सेम हो जाता है, कलरलेस ही रहता है। यानी कि जब फिनोफ्थेलिन को मैं ड्रॉप बाय ड्रॉप जब सॉल्यूशन में डालूंगा तो उसका कोई भी कलर चेंज नहीं होगा, तो समझ जाना कि वो क्या है, एसिड है। लेकिन जैसे उसका कलर चेंज होकर क्या बन गया दोस्तों, पिंक बन गया, तो समझ जाना कि वो चीज क्या है, बेस होगा। And last but not the least एक और हमारा इंडिकेटर है जिसको हम लोग बोलते हैं मिथाइल रेड। तो मिथाइल रेड क्या होता है, अगर हमने उसको, उसका कलर की बात करें तो रेड ही होगा, ऑब्वियसली मिथाइल रेड नाम रखा है मतलब उसका कलर रेड ही होगा। और अगर उसको हम लोग बात करें एसिड में जब हम लोग डालते हैं तो मिथाइल रेड जब एसिड में जाएगा तो उसका कलर रेड ही रहेगा, तो रेड का रेड ही रह गया तो समझ जाना कि वो एसिड है। लेकिन रेड का कन्वर्ट होकर अगर वो येलो में कन्वर्ट हो गया तो समझ जाना दोस्तों कि ये जो टाइप का सॉल्यूशन जो होगा जिसमें हम डाल रहे हैं वो क्या होगा, एक बेस होगा। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि क्या होते हैं इंडिकेटर्स एंड कौन कौन से टाइप के होते हैं, क्या उसका कलर चेंजेस होता है according to the bases and acid, acid and base के हिसाब से कैसे लिटमस पेपर, फिनोफ्थेलिन, बाकी के जो इंडिकेटर्स है वो कैसे अपना कलर चेंज करते हैं और कैसे आपको पता लगा सकते हैं कि वो चीज़ एसिड है कि बेस है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो स्टॉप करते हैं हमारा आज का Lecture video जो कि हमारा इस पर्टिकुलर चैप्टर का पहला लेक्चर था। तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आप हमने पढ़ी आज की, एसिड क्या होता है, बेस क्या होता है, बेसिक चीज़ में बताया, कुछ एग्जाम्पल्स बताया, कैसे आते हैं, कहाँ से आते हैं, वो सब चीज़ भी बताया, इंडिकेटर्स क्या होते हैं, कौन कौन से टाइप के इंडिकेटर्स होते हैं, क्या रोल होता है और कैसे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं वेदर वो सब्सटेंस जो है वो एसिड है कि बेस है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। जल्द हाजिर होंगे आपके सामने एक और बेहतरीन लेक्चर लेके, लेक्चर नंबर 2 में आपको मैं बताऊंगा कि क्या होता है आगे का पार्ट, यानी कि एसिड किसको हम लोग बोलते हैं, ये सभी चीज हम लोग चर्चा करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि हमारा आज का Lecture video आपको पसंद आए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, यूजफुल लगा दोस्तों ये चैप्टर हमने जो स्टार्ट किया आपके लिए, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.